दोस्तों, स्वागत है आज के इस नए क्लास में। आज के क्लास में देखेंगे कि जीडीएस का जो आप लोगों का फॉर्म आया था वो 27 जनवरी से और फॉर्म भरने की लास्ट डेट आपका 17 फरवरी तक रखा गया था और आप लोग फॉर्म भर लिए होंगे। और यदि फॉर्म भर लिए हैं, किसी कारणवश आप लोगों का फॉर्म भरने में कोई भी चीज़ गलती हुई है तो आप करेक्शन करने का 17 से 19 फरवरी के बीच कर सकते हैं। और करेक्शन में ज़्यादा कुछ नहीं दिया गया है, आपका बहुत ही कम ऑप्शन का दिया गया है जो कि आप लोग सही कर सकते हैं। और जैसे कि उसमें आप लोग नाम अगर गलती है वो सही कर सकते हैं। इसी तरह के बहुत से ऐसे अपडेट हैं, सही कर सकते हैं। और काफ़ी उसमें अपडेट नहीं दिए हैं सही करने का ऑप्शन। और चलिए इसमें देखेंगे आज आप लोगों का कितना परसेंट होगा तो आप लोगों का सिलेक्शन हो जाएगा। तो चलिए वीडियो में अंत तक बने रहें। यदि चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, इसी तरह के वीडियो मिलते रहते हैं सही समय पे। चलिए देखते हैं। ये देख सकते हैं कुछ डाटा है और इसी के माध्यम से समझेंगे। तो सबसे पहले यदि आप लोगों का मैक्सिमम इतना है तो आप लोग फिक्र रहिए, आप लोग का जरूर रिजल्ट आएगा। सबसे पहले यहाँ देखेंगे E W S, E W S से है तो आपका 90% है तो आपका सिलेक्शन होना तय है। यदि आप you are general से अगर हैं तो आपका बिरानवे परसेंट, ओ बी सी तो 90 परसेंट यानी नब्बे परसेंट, एस सी सतासी परसेंट, एस टी पचासी परसेंट और पी डब्ल्यू ओ है तो आपका अस्सी परसेंट। इससे भी कम परसेंट जा सकते हैं क्योंकि इस बार सीट की बात करें तो आप लोगों जानते ही होंगे कि इस बार सीट बहुत अधिक है, पोस्ट भी अधिक है, तो इसमें संभावना बनता है कि कम परसेंट का भी उठाने का चांस बन सकता है। तो चलिए देखते हैं। और यदि मिनिमम आपका, मैक्सिमम की तो बात कर लिए, यदि मिनिमम आपका यदि ई डब्ल्यू एस से है तो आपका तिरासी से नब्बे के बीच मार्क्स है तो आपका सिलेक्शन होने की संभावना है। यदि जनरल है तो आपका पचासी से चौरानवे परसेंट के बीच है तो आपका संभावना बन रही है। ओबीसी है तो आपकी तिरासी से पचास अट्ठासी परसेंट के बीच। एससी है तो आपका एससी के लिए आपका हो जाएगा अस्सी से अट्ठासी परसेंट के बीच। एसटी के लिए आपका हो जाएगा अठहत्तर से तिरासी परसेंट। चलिए आगे देखते हैं। पीडब्ल्यूएस कैटेगरी से अगर यदि आप हैं तो अड़सठ से बहत्तर परसेंट के बीच। ये तो मिनिमम की बात करें, यदि इससे भी कम आपका है तो आपका डिवीजन पे डिपेंड करता है तो आपकी होने की संभावना बन रही है। तो चलिए आज का वीडियो कैसा लगा जरूर आप लोग कमेंट में बताएं। इसी तरह के वीडियो देखने के लिए इस चैनल से आप जुड़ जाइए और अपने दोस्तों में भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि आप लोग कि सही समय पे सही अपडेट मिल सके। चलिए मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए जय।